एक तरफ युक्रेन को अमेरिका सहित अन्य नेटो देशों से एक बार फिर भरपूर सयूग मिलने से युक्रेन बहतर इस्ति में आ गया है वहीं दूसरी तरफ रूसी राष्टपती पुतिल युक्रेन को मिलने वाली अमेरिकी सहायता पर भूम भूम कर चेतावनी दे रहे हैं साथी रूस अब अपने पुराने साथियों से संबंद बहाल करने में भी लगा है और उन पर बैन हटाने की तयारी में है यहां तक कि जिसे रूस ने आतंकी संग्ठन की लिस्ट में डाला था उसे उस लिस्ट से बाहर हटाने जा रहा है दरसल रूस जल्द ही तालिबान को प्रतिबंदित आतंकी संग्ठन की लिस्ट से हटाने वाला है रूस की स्टेट न्यूज एजनसी आराये नवोस्ती के रिपोर्ट के मताबिक रूस के विदेश मंतरी सरगेई लवरोव ने कहा कि कजाकिस्तान ने हाली में तालिबान को आतंगी संगठन के लिस्ट से हटाया है और हम भी जल्द ही इसे लागू करेंगे रूस ने सिर्थ तालिबान को आतंगी संगठन से अटाने की बात नहीं कई है बलकि उसकी तारीव भी कर रहा है लवरोव ने कहा कि तालिबान असली ताकत है हम उसे अलग नहीं है रूस ने ये फैसला अफगानिस्तान पर तालिबान के कबजे के 3 साल बाद लिया है रूस ने भले ही तालिबान को आतंकी संग्ठन के लिस्ट में डाला था लेकिन तालिबान रूस से अपने संबंध बनाये हुए था उसमें रूस से तेल खरीदने की इच्छा भी जताई है रूस ने तालिबान को सेंट पीटर्सबर्ग में 5 से 8 जून तक होने वाले इंटरनेशनल इकनोमिक फोरम के लिए भी बुलाया है तालिबान को आतंके लिट से अटाना और उसके साथ रूसी संबंदों की बहाली रूस का एक बड़ा रणितिक कदम है क्योंकि तालिबान के अमेरिका के साथ बहुत अच्छे संबंद नहीं है क्योंकि अफगानिस्तान पर कबजा करने के लिए तालिबान ने अमेरिकी सेना के साथ लंबी लडाई लड़ी है ऐसे में दुश्मन का दुश्मन दोस्त वाली राह पर चलते हुए रूस तालिबान को अपने पाले में लाने की पूरी तैयारी में है हाला कि तालिबान रूस के लिए किस तरह से उप्योगी साबित होगा ये तो बाद में पता चलेगा लेकिन ये तैय है कि अब रूस सिर्फ हमले का जवाब हमले से देने की जगह नए कूटनीतिक फैसले भी ले रहा है अब एक कुछ समय पहले ही रूस और चीन ने अफगानिस्तान में सन्य इंफ्रस्ट्रक्चर स्थापित करने के खलाफ अमेरिका और नेटो को चितावनी भी दी है दूस के राश्टपती ब्लादमिर पुतिन और चीन के राश्टपती श्री जिन पिंग ने एक सयूग बयान में कहा था कि अमेरिका और नेटो को अफगानिस्तान में फिर से सन्य बुन्यादी धाचा नहीं स्थापित करना चाहिए दोनों देशों ने ये भी कहा था कि अमेरिका और नेटो ने अफगानिस्तान पर 20 साल तक अपना कबजा रखा और अब वो एक बार फिर उस देश में और उसके अन्यक्षित्रों में सैन्य इंफ्रास्ट्रुक्चर स्थापित करने की कोशिश कर रहा है रूस और चीन का कहना है कि अफगानिस्तान जिन समाजिक कठनायों का सामना कर रहा है उसे हल करने में अमेरिका और नेटो को मदद करनी चाहिए आपको बता दे कि रूस और चीन के ये बयान सुनने में भले ही बहुत अच्छे और अफदानिस्तान के फायदे के लग रहे हैं लेकिन ये कूटनितिक बयान है और अब जब रूस ने तालिबान को आदकी संग्जन के लिस्ट से हटाने का फैसला लिया है तब उसके इन बयानों का मतलब और स्पष्ट हो जाता है